हेई गाईज वेलकम बैक तो मैं चैनल दोस्तों सिसका ने अपनी एक नई स्मार्ट वोच लॉंच किये है जिसका नाम है सिसका बोल्ट SW200 और यह स्मार्ट वोच जो है वो 11 जून से आप लोगों को फिलिप कार्ट पर मिलना स्टार्ट हो जाएगी तो दोस्तों आज किस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं उन रिजन्स के बारे में जिनके लिए आप लोगों को यह स्मार्ट वोच परचेस करनी चाहिए और साथ ही उन रिजन्स के बारे में बात करेंगे जिसके लिए आप लोग इस स्मार्ट वोच को वोईड कर सकते तो चलिए वीडियो काफे ज़्यादा इंट्रस्टिंग होने वाली है मेरी आप लोगों से एक बस छोटी सी रिक्वेस्ट है आप लोग में इसाथ वीडियो में लाश्ट तक बने रहे ना सो वीडियो शू करने से पहले तो चलिए दोस्तो सबसे पहले बात करते हैं उन रिजन्स के बारे में जिनके लिए आप लोगों को ये स्मार्ट वोच पच्चेस करनी चाहिए दोस्तो इसे स्मार्ट वोच को लेने का सबसे बिड़ा जो रिजन है वो है इस स्मार्ट वोच का प्राइस 2499 के price range में आप लोगों को ये smart watch मिलती है और इस price range में आप लोगों को इस smart watch में SPO2 monitor, heart rate monitor, sleep monitor, drink water reminder और female health tracker जैसे features मिल जाते हैं जो कि आप लोगों को 3-4000 की smart watches में देखने को मिलते हैं वही 1.28 inches की इसमें आप लोगों को IPS LCD डिस्प्ले मिलती है जो आती है 214-240 pixels के साथ में दोस्तों यही display size आप लोगों को noise with active में देखने को मिलता ही है बात अभी आप लोगों को ध्यान में रखनी होगी वही 100 plus watch faces आप लोगों को इस smart watch में मिल जाते हैं और वही चार चान तो जब लग जाते हैं जब इस smart watch में आप लोगों को metal की body मिलती है जी हां दोस्तों इस smart watch में आप लोगों को metal की body मिलती है और आप लोगों को ध्यान में रखना होगा यह smart watch आती है 2499 के price range में वहीं दोस्तों इस smart watch में आप लोगों को 10 days की battery मिलती है जो कि company ने claim की है वही 10 sports mode आप लोगों को इस smart watch में मिलते हैं IP68 की rating आप लोगों को इस smart watch में मिलती है अगर हम इसको दूसरी smart watch इससे compare करें जिनका price काफी आई है तो noise with active में भी आप लोगों को IPX7 की rating मिलती थी वहीं दोस्तों bluetooth version 5.0 का support आप लोगों को इसमें मिलेगा जिसकी जो range होगी आपके phone से वो 10 meter की होने वाली है यानि कि स्मार्ट watch के और आपके phone की जो range होगी वो 10 meter की होगी वही smart features में आप लोगों को smart notification, alert, camera control, music control और find my phone जैसे features मिलने वाले है तो दोस्तों ये तो थे वो reason जिनके लिए आप लोगों को ये smart watch purchase करनी चाहिए उसे smart watch में एक कमी थी जो थी accuracy की, उसे smart watch की accuracy इतनी अच्छी नई थी तो दोस्तों यही बात मुझे इस smart watch के साथ भी थोड़ा खटक रही है क्योंकि इस smart watch का price भी वो ही है तो अगर आप इस smart watch को लो तो इसकी accuracy वगएरा अच्छी से test कर लेना एसी वीडियो देखना जिसमें accuracy वगएरा अच्छी से दिखाई हो, step count वगएरा की SPO2 monitor की वैसे मैं से smart watch को purchase करने वाला हूँ, मैं अच्छे से इसका review आप लोगों को दूँगा आप लोग तभी से smart watch को लेना सो दोस्तों आज की इस वीडियो बस इतना ही मिलते हैं, अगली वीडियो में तब तक के लिए जय हिंद